हेलो दोस्तों, welcome to Shiksha Vidhi. आज हम डिस्कस कर रहे हैं Class 7 का Chapter 1। उस चैप्टर का नाम है इंटीजर और एक्सरसाइज क्या है 1.1। तो पहले इसकी बेसिक बातें समझेंगे। स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो देखिए, इंटीजर जो नंबर होते हैं वो क्या होते हैं, देखिए इसमें जीरो इंक्लूड होता है, यानी होल नंबर। होल नंबर क्या होता है, जिसमें जीरो शामिल हो, इंक्लूड हो, natural number and so on. ठीक है, तो ये होल नंबर हो गया। ये देखिए यहाँ, यहाँ से यहाँ तक क्या है, ये नेचुरल नंबर, और जीरो इंक्लूड कर दे तो ये क्या बन गया, होल नंबर। अब इस साइड देखिए, लेफ्ट, लेफ्ट हैंड साइड में नेगेटिव नंबर आएंगे, minus one, minus two, minus three and so on. तो ये सब क्या है, ये सारे क्या है, इंटीजर। ठीक है, समझ में आ रहा है। इंटीजर कौन सा नहीं है, जैसे मान लो सेवन बाई एट है, ये रैशनल नंबर होता है, ये इंटीजर नहीं है। रूट टू ये रैशनल होता है लेकिन इंटीजर नहीं है। थ्री पॉइंट फाइव ये इंटीजर नहीं है भाई, समझ में आ रही बात। माइनस थ्री बाई फोर ये इंटीजर नहीं है। तो इंटीजर देखिए यहां पर देखिए नेगेटिव, जीरो और पॉजिटिव नेचुरल नंबर, ये इंटीजर होते हैं। और साथ में इस एक्सरसाइज में और क्या बेसिक बातें हैं देखिए, जैसे आप कोई चीज प्लस कर रहे हो, दूसरा भी पॉजिटिव है, तो यहां पर क्या आएगा, प्लस आएगा, वो ऐड होंगे। दोनों नेगेटिव हो तो भी वो क्या होंगे, क्या होंगे भाई, ऐड होंगे। एक प्लस हो दूसरा माइनस हो तो क्या होंगे, माइनस। या फिर पहले माइनस हो बाद में प्लस हो तो भी क्या होंगे, माइनस। समझ में आ रहा है? मेरा कहने का मतलब ये है कि जैसे हम 17 में, ये 17 प्लस का है, इसमें 18 ऐड कर रहे हैं, तो देखिए दोनों प्लस के हैं, ये ऐड होंगे। 17 और 18 कितना होगा, 35। और साइन उसी के अकॉर्डिंग आएगा जो नंबर बड़ा है। ठीक है, अब तो यहां पर दोनों प्लस के तो ये तो प्लस का आएगा ही आएगा। अब दोनों नेगेटिव लेते हैं, जैसे माइनस सेवनटीन माइनस एटीन, दोनों को ऐड कर रहे हैं, इसके अकॉर्डिंग ले रहे हैं।
अब यहां पर देखिए दोनों माइनस के होंगे तो क्या होगा, प्लस होगा, तो यानी 35। लेकिन साइन क्या आएगा, क्या आएगा यहां पर, माइनस का। जो बड़ा नंबर है उसके अकॉर्डिंग साइन आता है, तो बड़ा नंबर यहां पर क्या है 18, और 18 के साथ क्या है माइनस, तो ये माइनस आएगा। ठीक है, ये लेते हैं ये वाला, प्लस का 17 माइनस का 18। अब देखिए माइनस होगा यहां पर, एक प्लस हो दूसरा माइनस हो तो क्या होता है माइनस। तो 18 में से 17 माइनस करेंगे क्या आएगा 1। अब साइन किसका आएगा, साइन आएगा जो बड़ा नंबर है उसके साथ जो साइन लगा हुआ है। तो देखिए 17 के साथ प्लस लगा हुआ है, 18 के साथ क्या लगा हुआ माइनस, यानी बड़ा नंबर 18 है, 18 के साथ माइनस है तो यहाँ पर क्या आएगा माइनस। अब ये लेते हैं ये वाला केस, पहले माइनस ले लिया बाद में प्लस ले लिया, और एक माइनस और दूसरा प्लस हो तो क्या होता है माइनस ही होता है, यानी यहाँ पर 1 आएगा। अब साइन किसका आएगा, साइन किसका आएगा भाई, अब जो साइन है बड़े नंबर के साथ कौन सा है, प्लस का है, तो यहां पर प्लस आएगा। समझ में आ रहा है? ठीक है, तो ये मैंने आपको प्लस माइनस के बातें बताई है। और जब हम डिफरेंस लेते हैं, डिफरेंस की बात कर रहा हूं, अंतर, ठीक है, जैसे मान लो एक नंबर है यहां पर माइनस एट और एक दूसरा नंबर है माइनस थ्री, इनका डिफरेंस लेना है। अब इनका क्या लेना है, डिफरेंस। तो डिफरेंस हमेशा हम क्या से लेते हैं, ग्रेटर, ग्रेटर में से हम क्या माइनस करेंगे, स्मॉलर, स्मॉलर माइनस करेंगे। माइनस एट और माइनस थ्री में ग्रेटर कौन है, माइनस थ्री ग्रेटर होगा किससे, माइनस एट से। ठीक है, समझ मारी बात। अब मैं यहां पर यह बात नहीं कर रहा कि साइन किसके अकॉर्डिंग लगेगा, अब बात कर रहा हूं कि इन दोनों में ग्रेटर कौन सा है, माइनस एट और माइनस थ्री में माइनस थ्री ग्रेटर है। तो जब हम डिफरेंस लेंगे तो माइनस थ्री, डिफरेंस का मतलब बीच में माइनस और यहां माइनस एट, माइनस माइनस यहां पर क्या होगा, यहां पर क्या होता है माइनस माइनस प्लस होता है भाई, तो कितना हो जाएगा प्लस का एट। अब देखिए कितना आएगा ये, एक माइनस का आएगा दूसरा प्लस का, तो कितना आ गया पांच। अब साइन किसके अकॉर्डिंग आएगा, अब इसके अकॉर्डिंग आ गया साइन कि यहां पर एट है, यहां पर थ्री है, थ्री के साथ माइनस है, एट के साथ प्लस है, तो बड़े नंबर के अकॉर्डिंग साइन आता है, तो क्या आएगा यहां पर प्लस। तो इस तरह से आपने डिफरेंस लेना है। ठीक है, अब हम इसके क्वेश्चन करते हैं और उसके साथ साथ भी बेसिक करते जाएंगे।
जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, following number line show the temperature in degree Celsius at different places on a particular day. तो यहाँ पर देखिए ये टेम्परेचर दिया गया है, Lahulspiti, Srinagar, Shimla, ओटी, बेंगलुरु। अब देखिए हमें ए पार्ट में बताना है, observe this number line and write the temperature of the places marked on it. हमने जो ये प्लेसेस दे रखी है इनका टेम्परेचर लिखना अभी क्या क्या है। दूसरा क्या है, what is the temperature difference between the hottest and the coldest places among the above. हमें डिफरेंस बताना है, जो hottest है यानी जिसका टेम्परेचर ज़्यादा है और जो coldest है यानी जिसका टेम्परेचर कम है, उन दोनों का डिफरेंस बताना है। सी पार्ट में what is the temperature difference between Lahulspiti and Srinagar, Lahulspiti और Srinagar के बीच का डिफरेंस बताना है टेम्परेचर का भी। और डी पार्ट में क्या, can we say temperature of Srinagar and Shimla taken together is less than the temperature at Shimla. हमें ये देखना है कि Srinagar और शिमला का दोनों का इकट्ठा टेम्परेचर टुगेदर वो क्या शिमला वाले टेम्परेचर से लेस है भाई, ठीक है। और साथ में ये भी देखना क्या Srinagar वाले से भी लेस है। तो देखिए हम इसको बारी बारी से करते हैं, पहले ए पार्ट लेते हैं। ए पार्ट में हमें क्या है बताना है, observe this number line and write the temperature of the places marked on it. हमें इनके टेम्परेचर बताने हैं भाई सभी प्लेसेस के, तो ये लिख लेते हैं। पहले देखिए इनको कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पर ये number line में ये जीरो है तो ये क्या होगा, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। ऐसे यहाँ पर टेन है तो ये इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, और टी का टेम्परेचर कितना होगा फोर्टीन। बेंगलुरु को देखते हैं, यहाँ पर ट्वेंटी वन है तो नेक्स्ट क्या होगा ट्वेंटी वन और ये ट्वेंटी टू, ये बेंगलुरु का टेम्परेचर है, ये ओटी का टेम्परेचर है। शिमला का टेम्परेचर फाइव, Srinagar का टेम्परेचर देखिए यहाँ पर ये जीरो है तो इस लेफ्ट साइड में जाएंगे तो क्या आएगा, नेगेटिव आएगा, माइनस वन माइनस टू, तो ये Srinagar का टेम्परेचर है। और Lahulspiti का भाई कितना होगा, minus five minus six minus seven minus eight, ये Lahulspiti का टेम्परेचर है। तो इनको नोट कर लेते हैं भाई। यहाँ पर Lahulspiti, दूसरा क्या है Srinagar, तीसरा भी शिमला, ओटी और बेंगलुरु। तो देखिए Lahulspiti का टेम्परेचर कितना है, माइनस एट, तो यहाँ पर माइनस एट, Srinagar का माइनस टू, शिमला का फाइव, ओटी का फोर्टीन और बेंगलुरु का ट्वेंटी टू। ठीक है भाई, इजी था ये तो। हमने यहाँ पर इन सभी प्लेसेस के टेम्परेचर बता दिए और ये साथ में degree celsius भी आपने राइट करना है इस तरह से। समझ में आया? अब नेक्स्ट लेते हैं इसका बी पार्ट। बी पार्ट में क्या है, what is the temperature difference between the hottest and the coldest places among the above. यहां पर हमें डिफरेंस बताना है जो सबसे गर्म प्लेस है और जो सबसे ठंडा प्लेस है उसका जो degree celsius में टेम्परेचर है, डिफरेंस क्या हुआ। तो ये भी इजी है। कैसे? hottest यानी गर्म टेम्परेचर क्या होगा, जो पॉजिटिव होगा। यहां पर देखिए जीरो से राइट साइड में है ये बेंगलुरु जो प्लेस है वो क्या है, hottest है। तो ये टेम्परेचर है कितना, अभी फाइंड आउट किया था कितना, ये 22 degree celsius. और जो coldest होगा वो क्या होगा, देखिए coldest यहां पर देखिए लेफ्ट साइड में जा रहा है, जीरो से भी नीचे जा रहा है। ठीक है। अच्छा, ये जरूरी नहीं कि नेगेटिव ही coldest होता है। अगर यहाँ पर ये नेगेटिव ये Lahulspiti और Srinagar ना होते तो मैं coldest किसको बोलता, शिमला को बोलता। नोट करने वाली बात है बच्चों कि अगर ये Lahulspiti और Srinagar ना होते तो मैं coldest प्लेस किसको बोलता, शिमला को। समझ मारी बात? लेकिन अब यहाँ है, जीरो से नीचे है, नेगेटिव में है, तो हम इनको coldest प्लेस बोलेंगे Srinagar और Lahulspiti. यानी सबसे coldest क्या होगा, Lahulspiti. कितना टेम्परेचर है भाई ये, अभी ये फाइंड आउट किया था। यहाँ से चाहे यहाँ से वापस ले लो minus ten, minus nine, minus eight, और चाहे माइनस फाइव की तरफ से ले लो minus six, minus seven, minus eight. अब इनका हमें डिफरेंस बताना है, तो यहाँ पर हम राइट करेंगे बेंगलुरु टेम्परेचर कितना है भाई? 22, यानी होस्ट, ये होस्ट, hottest है भाई 22 degree celsius. और जो coldest है वो कौन सा प्लेस है? Lahulspiti. कितना टेम्परेचर है? Minus eight degree celsius. Difference लेंगे, क्या डिफरेंस आएगा? 22 माइनस माइनस एट, ठीक है, ये तो पहले से माइनस में है, ये तो आएगा ही आएगा। और डिफरेंस में हम क्या लेते हैं? बीच में माइनस, और पहले बड़ा नंबर उसके बाद छोटा नंबर। अब ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। कितना आ जाएगा ये? 30 degree celsius. ये आंसर आ चुका है इस बी पार्ट का। समझ में आ गया? मुश्किल नहीं है, इजी है, सिर्फ डिफरेंस ही तो बताना है, बड़े में से छोटा नंबर माइनस करना है। अगर वो पूछता बेंगलोर, बेंगलुरु और शिमला का डिफरेंस बताइए, तो बेंगलुरु का टेम्परेचर कितना है? 22, शिमला का टेम्परेचर कितना है? 5, तो माइनस करते कितना आता, कितना आता भैया? 17। ठीक है, यानी बड़े में से छोटा नंबर माइनस करेंगे, लेकिन यहां पर तो पहले से माइनस का आ गया, इसलिए माइनस माइनस क्या हो गया? प्लस हो गया। अब हम लेते हैं इसका सी पार्ट। सी पार्ट देखिए क्या बता रहा है यहां पर, what is the temperature difference between the Lahulspiti and Srinagar. अब Lahulspiti और Srinagar का हमें डिफरेंस बताना है। सबसे पहले हम टेम्परेचर देख लेते हैं क्या है यहाँ पर। Lahulspiti का टेम्परेचर कितना है? माइनस एट, फाइंड आउट किया था अभी। Srinagar का, Srinagar का कितना है यहाँ पर? माइनस टू। ठीक है, तो डिफरेंस बताएंगे, यहाँ पे लिखेंगे temperature of Lahulspiti कितना है? Minus eight degree celsius. Temperature of Srinagar कितना है? Minus two degree celsius. अब हम यहां पर क्या बता रहे हैं? डिफरेंस बता रहे हैं।
इनके बीच का डिफरेंस। तो डिफरेंस में देखिए सबसे पहले बड़ा नंबर आएगा, बड़ा नंबर यहाँ पर क्या है टू, बड़ा नंबर क्या है टू, बीच में माइनस, फिर छोटा नंबर आएगा, छोटा नंबर क्या है माइनस एट, ठीक है ना। देखो जीरो, जीरो से अगला नंबर माइनस वन, ठीक है, जीरो से छोटा माइनस वन, माइनस वन से छोटा माइनस टू, माइनस टू से छोटा माइनस थ्री और माइनस थ्री से छोटा माइनस एट। समझ में आ रही बात? तो number line पे ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। तो अब डिफरेंस निकाल रहे हैं, तो ये तो माइनस टू हो गया और ये माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, क्या आ गया सिक्स आ गया, ठीक है। माइनस और प्लस दो हो तो हम क्या करते हैं माइनस करते हैं, तो क्या बचेगा एट में से दो माइनस करेंगे सिक्स बचेगा। अब आता साइन की बात, साइन किसका आएगा, अब बड़ा नंबर कौन है एट, छोटा नंबर क्या है टू, टू के साथ माइनस एट के साथ प्लस, बड़े वाले नंबर के साथ जो साइन है वही आएगा, तो यहाँ पर क्या आएगा प्लस आएगा। तो ये सिक्स degree celsius ये इसका आंसर है, ये इसका डिफरेंस है Srinagar और Lahulspiti का, ठीक है। इसका डी पार्ट करते हैं। डी पार्ट में क्या है, can we say temperature of Srinagar and Shimla taken together is less than the temperature at Shimla. पहले इसी बात को फाइंड आउट करते हैं। ये कह रहा है कि Srinagar और शिमला का जो टोटल टेम्परेचर है वो क्या शिमला के टेम्परेचर से लेस है भाई, चेक कर लेते हैं। यहां पर देखिए Srinagar का टेम्परेचर क्या है माइनस टू, शिमला का टेम्परेचर क्या है फाइव, ठीक है। तो Srinagar temperature of Srinagar and Shimla क्या होगा भाई माइनस टू, यानी इकट्ठा करना तो प्लस करेंगे ना, कितना बन जाएगा थ्री degree celsius. समझ वाली बात। अब देखिए अब ये कह रहा है कि ये जो टेम्परेचर है ये वाला, क्या ये लेस है, क्या ये लेस है, किससे लेस है भाई शिमला के टेम्परेचर से। शिमला का टेम्परेचर कितना है, नेक्स्ट नेक्स्ट पे ले लेते हैं। क्या थ्री degree celsius लेस है शिमला के टेम्परेचर से? चेक करो क्या आ रहा है, थ्री डिग्री और फाइव डिग्री में छोटा नंबर कौन सा है? थ्री, तो थ्री लेस होगा फाइव से, यानी चीज वेरीफाई हो रही है, यानी ये बात सही है भाई, हम कहेंगे यस। ठीक है, Srinagar और शिमला का टोटल टेम्परेचर शिमला से लेस है, ये बात सही है। अब लेते हैं इसका अगला पार्ट, ये क्या करें, is it also less than the temperature at Srinagar? क्या इन दोनों का टेम्परेचर Srinagar से भी लेस है? चेक कर लो, Srinagar का टेम्परेचर है कितना? Srinagar का टेम्परेचर है माइनस टू, ठीक है, और शिमला का है फाइव। तो ये कह रहा है इन दोनों का टेम्परेचर हमने अभी कितना निकाला, ये थ्री degree celsius. क्या ये लेस है किससे भाई? Srinagar, Srinagar का टेम्परेचर कितना है? माइनस टू degree celsius. तो यहां पर मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं, ये टेम्परेचर जो है Srinagar प्लस शिमला, ठीक है, और ये जो टेम्परेचर है वो किसका है? Srinagar का। तो मुझे बताओ तीन डिग्री क्या माइनस टू डिग्री से लेस होता है? बिल्कुल भी नहीं होता, ये तो सब जानते हैं भाई, तो ये तो गलत हो गया, तो हम कहेंगे नो। ठीक है, Srinagar और शिमला का जो टुगेदर टेम्परेचर है वो Srinagar से लेस नहीं है, वो तो ग्रेटर देन है। समझ में आ गई बात, क्लियर हो गया क्वेश्चन? ठीक है, अब लेते हैं इसका अगला question, question number two. In a quiz positive marks are given for correct answer and negative marks are given for incorrect answer. If Jack score in five successive round were 25, minus 5, minus 10, 15 and 10, what was his total at the end? अभी कह रहा है कि क्विज है, उसमें करेक्ट आंसर के पॉजिटिव मार्क्स मिलेंगे और जो इनकरेक्ट आंसर है उसके नेगेटिव मार्क्स मिलेंगे। तो यहाँ पर पांच सक्सेसिव राउंड हुए, उनके मार्क्स दिए हैं 25, minus 5, minus 10, 15, 10, तो उसका टोटल स्कोर बताना है। तो ये कैसे बनेगा, देखो इजी है। टोटल स्कोर होगा 25, आगे क्या भाई, हमें टोटल करना है तो प्लस करेंगे ना, लेकिन आगे क्या, minus five plus minus ten plus fifteen plus ten. पहले आप प्लस वाली टर्म को ऐड कर लो। प्लस वाली टर्म कौन सी है, 25, 15 और 10। 25, 15 और 10, ये प्लस वाली टर्म हो गई। और अब ये नेगेटिव वाली टर्म ले लो, माइनस फाइव और ये माइनस टेन, इनको इकट्ठा ऐड कर लेते हैं। तो हम इसको ऐड करेंगे तो 25 और 15 40 और ये 10 कितना हो जाएगा, 50। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर माइनस माइनस दो है, तो दो जब दो माइनस माइनस हो तो क्या होता है, प्लस, तो 5 और 10 कितना हो जाएगा, 15। लेकिन साइन भी तो आता है, ठीक है, बड़े नंबर के अकॉर्डिंग आता है। साइन क्या है यहाँ पर, माइनस, तो 50 में से 15 माइनस करेंगे कितना आएगा, 35। ठीक है, तो ये उस जैक का टोटल स्कोर है। उसने जो करेक्ट किया उसमें उसको पॉजिटिव स्कोर मिला, इनकरेक्ट किया उसको उसमें क्या मिला, नेगेटिव मार्क्स मिला। तो टोटल कितना अपना 5 राउंड्स का, 35। इजी है ना। अब लेते हैं इससे अगला क्वेश्चन थर्ड। इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया देखिए, at Srinagar temperature was minus five degree Celsius on Monday and then it dropped by two degree Celsius on Tuesday. What was the temperature of Srinagar on Tuesday? ठीक है, पहले इसको दे, देखते हैं भाई। ये कह रहा है कि मंडे को Srinagar का टेम्परेचर माइनस फाइव degree celsius था और ये ट्यूसडे को क्या हो गया, ड्रॉप हो गया। कितना डिग्री ड्रॉप हो गया, बाई टू degree celsius. ठीक है, और नीचे चला गया, ड्रॉप का मतलब और नीचे चला गया, माइनस फाइव था, माइनस दो और नीचे चला गया, यानी कितना हो गया, सेवन डिग्री। ठीक है, देखिए कैसे करेंगे। टेम्परेचर ऑन मंडे कितना है, माइनस फाइव degree celsius. ठीक है, it dropped बाई कितना भाई, टू degree celsius, यानी दो डिग्री नीचे चला गया, यानी माइनस आएगा। ठीक है, तो टेम्परेचर ऑन ट्यूसडे क्या होगा, क्या होगा भाई, यानी ट्यूसडे को ये टेम्परेचर दो डिग्री डाउन चला गया ना। ठीक है, तो कितना हो जाएगा, माइनस फाइव, और हम ऐड करेंगे इसको माइनस टू degree celsius, यहाँ पर सेल्सियस आएगा, कितना हो जाएगा भाई, minus five degree Celsius minus two degree Celsius, यानी माइनस माइनस हो जाए तो प्लस करते हैं, माइनस सेवन degree celsius. तो ट्यूसडे को ये टेम्परेचर होगा। अगर मंडे को पाँच डिग्री माइनस का पाँच degree celsius temperature है और ट्यूसडे को दो डिग्री टेम्परेचर डाउन चला जाए तो इसका मतलब दो डिग्री और कम हो गया, यानी कैसे हो गया भाई, माइनस फाइव माइनस टू कितना हो जाएगा, माइनस सेवन। अब बात करते हैं नेक्स्ट वाले की, on Wednesday it rose by four degree Celsius. Wednesday को ये फोर degree celsius रोज हो गया भाई, बढ़ गया, इंक्रीज हो गया। तो बताइए वेडनेसडे को टेम्परेचर क्या होगा। तो अब हम कहेंगे यहाँ पर टेम्परेचर आएगा, टेम्परेचर ऑन वेडनेसडे क्या होगा। ट्यूसडे को कितना था भाई, माइनस सेवन degree celsius, और वेडनेसडे को कितना इंक्रीज हो गया, कितना इंक्रीज हो गया, इंक्रीज के लिए क्या आएगा, बढ़ने के लिए क्या आएगा, प्लस, यानी फोर degree celsius. तो अब देखिए एक प्लस का है दूसरा माइनस का है, तो हम माइनस करेंगे, सात में से चार यानी सेवन में से फोर लेस करेंगे थ्री degree celsius. अब मुझे ये बताओ ये नेगेटिव आएगा या पॉजिटिव, साइन किसके साथ है, बड़े नंबर के साथ, सेवन के साथ, क्या है, माइनस। तो वेडनेसडे को टेम्परेचर क्या होगा, माइनस का थ्री degree celsius. समझ में आया। अब हम लेते हैं इससे अगला क्वेश्चन नंबर फोर। इस क्वेश्चन नंबर फोर में क्या दिया है, A plane is flying at the height of 5000 meter above the sea. At a particular point, it is exactly above a submarine floating 1200 meter below the sea level. What is the vertical distance between them? ये कह रहा है कि जो सी का लेवल है, सी जैसे ये रहा, ये सी है, इस सी के अंदर ये सबमरीन है और इसी के जस्ट ऊपर, इसके इसी के जस्ट ऊपर क्या है, एरोप्लेन है। तो अच्छा, जो सी का लेवल है, पानी का जो लेवल है, ये रहा, यहाँ पर जीरो भी दिखा रखा है। अब इस लेवल से कितनी हाइट पे एरोप्लेन उड़ रहा है, अभी फ्लाई कर रहा है, 5000 मीटर, यानी यहां से लेकर यहां तक ये हाइट कितनी है एरोप्लेन तक, 5000 मीटर। और जो सबमरीन है, जो सबमरीन फ्लोटिंग कर रही है, वो 1200 मीटर, यानी सी लेवल से नीचे की साइड, यानी जीरो से नीचे की साइड 1200 मीटर क्या है, सबमरीन चल रही है भाई। तो हमें यहां से, इस सबमरीन से इस एरोप्लेन तक की वर्टिकल डिस्टेंस बताना है, ठीक है, क्या हाइट होगी, अब वर्टिकल डिस्टेंस बताना है। तो इसको समझिए इस तरह से, जैसे दो कार है, जैसे कार ए, कार ए और ये कार है बी, ठीक है, ये दोनों एक साथ चलिए एक ही डायरेक्शन में। इसने तो कवर किया ये डिस्टेंस यहां तक 200 मीटर और इसने किया यहां तक 150 मीटर। बताओ ये कार इस कार से कितने दूर है, ये कार इस कार से कितनी दूर है, यानी इस कार और इस कार के बीच का डिफरेंस बताइए, या इस कार और इस कार के बीच का डिस्टेंस बताइए। तो हम क्या करेंगे, 200 में से माइनस करेंगे, 200 में से क्या करेंगे, माइनस, कितना आएगा, 50 मीटर। यानी दोनों कारों के बीच का डिस्टेंस कितना है, 50 मीटर। तो यहाँ हमने क्या किया, माइनस किया। तो ऐसे ही ऐसे ही यहाँ पे देखिए, जीरो लेवल से, जीरो लेवल से ये 5000 मीटर हाइट पर ये क्या है, पॉजिटिव। और जो वर्टिकल लाइन होती है, आपको पता है भाई, यहाँ पर वर्टिकल लाइन होती है, ये जीरो लेवल होता है, ये क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, ये नीचे की तरफ क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं, ठीक है। या जैसे जो ये लाइन हम यहाँ पर हम पॉइंट बनाते हैं, तो यहाँ पर देखिए जीरो इस साइड क्या होता है, पॉजिटिव, और इस साइड क्या होता है, नेगेटिव। तो वही बात मैं कहना चाह रहा हूं कि यहाँ पर जीरो से ऊपर अब ये क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। अब जीरो से नीचे क्या होगा, नेगेटिव, जीरो से नीचे क्या होगा, नेगेटिव। यानी सी जो पानी का लेवल है उसके बिल्कुल कितने नीचे सबमरीन चल रही है, 1200 मीटर। तो हम ये क्या लेंगे, माइनस का 12। तो हमें वर्टिकल डिस्टेंस बताना है यहां से लेकर यहां तक का। तो हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे ना, जैसे अभी पीछे मैंने एग्जांपल दिया। तो 5000 में से आप माइनस करोगे, ये मैं हटा देता हूं।
देखिए ये जीरो लेवल था, अब यहाँ पर राइट करेंगे वर्टिकल डिस्टेंस बिटवीन क्या होगा, जीरो लेवल से ऊपर कितना डिस्टेंस है भैया, कितनी हाइट है, फाइव थाउजेंड माइनस, और ये यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक ये कितना है, माइनस का ट्वेल्व हंड्रेड। ठीक है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, यानी कितना वर्टिकल डिस्टेंस आ गया, आप ऐड करो फाइव थाउजेंड में वन थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड और टू हंड्रेड, यानी सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड। ये हमारा फाइनल आंसर है। तो ये बात ध्यान में रहेगी, जब भी ऐसा क्वेश्चन होगा हम इस तरह से करेंगे कि ये जैसे जीरो लेवल हो गया और जीरो से ऊपर राइट साइड में क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे, और जीरो से लेफ्ट साइड में या नीचे साइड साइड क्या होंगे, नेगेटिव होंगे। ठीक है, तो जैसे मैंने कार वाला एग्जांपल देकर आपको बताया कि हम जब डिस्टेंस निकालते हैं दो चीज़ों के बीच में तो हम क्या करते हैं, माइनस निकाल माइनस करते हैं, ऐसे यहाँ पर किया है, लेकिन ये पहले से माइनस था इसलिए माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया। समझ में आ गया? ठीक है, नेक्स्ट लेते हैं question number fifth. Mohan deposits two thousand in his bank account and withdraw one thousand six hundred forty two from it the next day. If withdraw of amount from the account is represented by a negative integer, then how will you represent the amount deposit? Find the balance in Mohan's account after the withdrawal. Mohan ने दो हज़ार रुपये डिपॉजिट किए बैंक अकाउंट में और नेक्स्ट डे क्या निकाल लिया भाई, सोलह सौ बयालीस रुपये यानी सिक्सटीन हंड्रेड फोर्टी टू रुपीज़ उन्होंने विड्रा कर लिए नेक्स्ट डे। अगर withdraw amount from the account is represent by negative integer, अगर ये नेगेटिव इंटीजर कह रहा है ये जो विड्रा अकाउंट है, तो बताइए then how will you represent the amount deposit. भाई जो आपने अमाउंट डिपॉजिट की है आप उसको क्या कहोगे, नेगेटिव कहोगे या पॉजिटिव कहोगे? पॉजिटिव। हमने बैंक में जमा पैसा किया तो पॉजिटिव, अब निकाल लिया तो उसने कहा कि नेगेटिव है तो वो क्या होगा, पहले वाला डेफिनेटली पॉजिटिव होगा। तो लिख देते हैं Deposit will be positive integer. ठीक है भाई, जो हम पैसा जमा कर रहे हैं वो क्या कहलाएगा, पॉजिटिव। ये हमारा एक आंसर आ चुका है। इस पूछा था ना इसने कि then how will you represent the amount deposit, तो हम कहेंगे पॉजिटिव। अब दूसरा देखते हैं, find the balance Mohan's account after the withdraw. हमें बैलेंस बताना है। तो देखिए यहाँ पर डिपॉजिट कितना है अभी, डिपॉजिट है 2000, ठीक है। विड्रा कितना है, विड्रा है, निकाला कितना है, माइनस का नेगेटिव बोला इसने, देखिए यहाँ पर नेगेटिव बोला है, कितना निकाला है 160 42। तो बैलेंस कितना होगा अभी, बैलेंस कितना होगा, तो क्या करेंगे 2000 माइनस 1642, ठीक है। अब ये गलती मत कर देना, 2000 था, 2000 में से माइनस करेंगे माइनस सोलह सौ बयालीस। अब ये कर दोगे तो ये गलत हो गया भाई, उसने पहले ही बता दिया ना कि जो हमने विड्रा किया है वो नेगेटिव इंटीजर है, तो हमें अपनी तरफ से नेगेटिव लगाने की जरूरत ही नहीं है, अपनी तरफ से ये वाला माइनस लगाने की जरूरत ही नहीं है। यानी आप इसको ऐसे लिख लो चाहे 2000 प्लस माइनस सिक्सटीन फोर्टी टू, ठीक है, ये ठीक रहेगा ताकि आपको दिक्कत भी ना आए। प्लस माइनस सिक्सटीन फोर्टी टू, हमें अपनी तरफ से नेगेटिव करने की, माइनस करने की जरूरत ही नहीं है, इसने पहले ही बोल दिया कि ये नेगेटिव इंटीजर है, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा 2000 माइनस सिक्सटीन फोर्टी टू। अब आप इसमें से लेस करोगे कितना आएगा ये, 10 में से 2 लेस किया 8, कितना आ जाएगा, फिर 9 में से 4 लेस किया 5, और ये कितना आ जाएगा 19 में से 358। तो इस तरह से हमने यहाँ पर मोहन्स का जो बैलेंस था अकाउंट के अंदर वो फाइंड आउट कर लिया, ये इतना आया है, ठीक है। तो ये इजी था भाई। अब इससे नेक्स्ट जो बचे हुए क्वेश्चन है मैं वो अगले वीडियो में लेकर आऊँगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.